Welcome friends our YouTube channel paramedical career academy में। दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, मैंने अभी हाल ही में एक वीडियो डाला था। दिल्ली के अंदर मैंने एक आरटीआई लगाई थी, sanitary inspector, assistant sanitary inspector, malaria inspector, assistant malaria inspector, public health inspector, assistant public health inspector, vaccinator and other paramedical vacancies के बारे में। तो दोस्तों, वो जो वीडियो था उसमें सिर्फ मैंने आपको इतना था इतना सा बताया था कि मैंने एक आरटीआई फिलअप की है, तो जल्दी उसका वीडियो अपलोड करेंगे और वो वीडियो जो है आज मैं अपलोड कर रहा हूँ, उसका जो रिप्लाई आया है वो आप लोगों को बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, आज ही की डेट में जो है ये आरटीआई जो है डिस्पोज हुई है, ठीक है। तो इसका रिप्लाई उन्होंने दे दिया है। DSSSB के अंदर ये आरटीआई लगाई गई थी मेरे द्वारा और अभी चार या पाँच दिन पहले ही लगाई थी मैंने और इससे रिलेटेड मैंने वीडियो भी डाला था, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। लेकिन दोस्तों, अगर हम आपके लिए इतनी यूजफुल जानकारी प्रोवाइड कराते हैं तो आपका भी एक फ़र्ज़ बनता है कि सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे इसको ज़रूर शेयर करेंगे ताकि सभी कैंडिडेट तक जो है ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, ये जो वैकेंसीज के बारे में मैंने मा, मालूम किया था, जैसे कि आप सब पूछते रहते हैं सर DSSSB से जो है दिल्ली के अंदर एम MCD के अंदर जो है वैकेंसीज कब तक आएगा, तो उसी के रिगार्डिंग मैंने ये आरटीआई लगाई थी। जैसे कि मेरा जो क्वेश्चन था वो मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। पहली बात तो अगर आपको कोई भी परेशानी है तो आप मुझे इस मेल आईडी पे जो है मेल कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी प्रकार की अगर आपको जानकारी चाहिए, जैसे कि मान लीजिए आपको मैं कोई वैकेंसी बताता हूँ, आपको समझ में नहीं आती है, तो यहाँ पे मुझे मेल कर सकते हैं आप। और एक और बात मैं कहना चाहूँगा, जैसे कि मैंने आपको दिल्ली में जो वैकेंसी आती है DSSSB के थ्रू, DSSSB के थ्रू जो वैकेंसी आती है आपकी दिल्ली में sanitary inspector, assistant sanitary inspector, malaria inspector की, तो उसकी जो रूल है, रूल क्वालिफिकेशन बताई थी मैंने, ठीक है, योग्यता बताई थी। तो बहुत से बच्चे पूछ रहे थे कि सर DSSSB में वैकेंसी आई हुई है, आपने वीडियो डाला है तो उसके बारे में हमें जानकारी दी है। जबकि मैंने वीडियो में साफ साफ क्लियर किया है कि ये कोई वैकेंसी नहीं है, रिक्वायरमेंट रूल मैंने दिखाया है, उसके अंदर आपकी क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिखाई है और कौन कौन सी पोस्ट होती है, ठीक है, प्रमोशन जो देने का क्या है उस पर सारा शेड्यूल, वो सारी चीज़ मैंने उस वीडियो में डिस्कस की थी। लेकिन बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनको समझ में नहीं आ रहा, तो आज मैं फिर वो चीज़ रिपीट कर रहा हूँ। वैकेंसीज नहीं आई है, सिर्फ मैंने दिल्ली के अंदर S D M C, N D M C, ठीक है, E D M C, east Delhi municipal corporation में जो आपकी रूल के अकॉर्डिंग जितनी वैकेंसीज है सेंक्शन की हुई है, ठीक है, तो वो वैकेंसीज की पोजीशन बताइए, ठीक है, और उनकी क्वालिफिकेशन बताइए मैंने आपको, ठीक है, इतना सा बताया मैंने, सिर्फ वो वैकेंसीज नहीं है। मैं आपसे फिर ये चीज़ कह रहा हूँ, तो कोई भी बार के में एक ही क्वेश्चन बार बार के में नहीं करें, क्योंकि जो चीज़ मैं आपको क्लियर क्लियर बता रहा हूँ फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है तो उसका तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता दोस्तों, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि आप यहाँ लोगों में देख रहे होंगे आरटीआई लिखा हुआ है, राइट टू इन्फॉर्मेशन, जिसका मतलब होता है सूचना के अधिकार 2005 के तहत जो है आप किसी भी विभाग से जो है इंफॉर्मेशन मांग सकते हो किसी भी प्रकार की, ठीक है। यहाँ से जैसे कि आपको अब स्टार्ट कर देते हैं। ये मेरे द्वारा लगाई गई है विनोद कुमार मीणा, ठीक है। और ये मेरा मेल आईडी है। एक मिनट, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिख सके। ये जो है मेरा मेल आईडी है और यहाँ पर जो देख सकते हो आप डिपार्टमेंट का जो मैंने चूज़ किया है, पब्लिक अथॉरिटी जो है Delhi superintendent service selection board, जिसको अपन शॉर्ट में बोलते हैं DSSSB, ठीक है। तो अगर आपको कभी कभी भी RTI लगानी है DSSSB में तो आपको Delhi superintendent service selection board का जो है एक ऑप्शन दिखाई देगा RTI के फॉर्म में, ऑनलाइन जब फिलअप करते हो आप तो इस विभाग में जा कर के आप जो है RTI लगा सकते हो। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं मैंने क्या क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूरा नहीं दिखेगा ये, क्योंकि ये जो है मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। और तो मैं आपको ये क्वेश्चन बता देता हूँ। मेरा पहला क्वेश्चन था इनसे DSSSB से, ASSISTANT SANITARY INSPECTOR, ठीक है, sanitary inspector, malaria inspector, assistant malaria inspector, public health inspector, assistant public health inspector और HEALTH INSPECTOR का जो रिक्वायरमेंट है DSSSB में जो निकाला जाता है, तो इसमें जो है वित्त विभाग से जो फाइनेंस डिपार्टमेंट से स्वीकृति मिली हुई है उन पदों की जो है जानकारी दी जाए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये था। दूसरा क्वेश्चन ये था sanitary inspector, assistant sanitary inspector, malaria inspector, assistant malaria inspector, public health inspector, assistant public health inspector और वैक्सीनेटर। वैक्सीनेटर में भी जो है आपके SANITARY INSPECTOR कोर्स मांगा जाता है। तो इनकी जो अभी आल म्यूनसिपल बोर्ड जो है दिल्ली के अंदर EDMC, NDMC, SDMC, तो इनमें टोटल रिक्त पदों की संख्या बताएं। तो ये दो क्वेश्चंस मैंने किए थे इनसे, तो इन्होंने जो है मुझे रिप्लाई दिया है। तो दोस्तों रिप्लाई इस प्रकार से आया है, आपको निराशा लगेगी और मेरे को भी निराशा लगी है। इन्होंने ना तो मेरा पहले क्वेश्चन का रिप्लाई दिया ना सेकंड क्वेश्चन का रिप्लाई दिया। रिप्लाई क्या दिया है वो भी मैं बता दूंगा। रिप्लाई में इन्होंने लिख करके दिया है मुझे, जो ये आप जानकारी मांग रहे हो इस विभाग से संबंधित नहीं है। तो दोस्तों ये चीज़ तो मुझे लॉजिक वाली नहीं लगी कि ये जो जानकारी मैंने मांगी है वो DSSSB से संबंधित नहीं है। देखो हमारे राजस्थान में तो क्या होता है, राजस्थान में जब हम इस प्रकार की RTI लगा चुका मैं ऑलरेडी, जैसे कि मैंने पूछा है फाइनेंस डिपार्टमेंट से कितने पदों पर स्वीकृति मिली हुई है, assistant sanitary inspector, malaria inspector, assistant malaria inspector, जितनी भी पोस्टें होती है जिसमें ऐसा डिप्लोमा मांगा जाता है, तो उन्होंने कहा है कि हाँ इतने पदों पर स्वीकृति मिली हुई है, रिप्लाई दिया उन्होंने बेकायदा। अब मैंने राजस्थान में कौन से डिपार्टमेंट में RTI लगाई थी, उसको बोलते हैं अपन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट या DLB, डायरेक्टर लोकल बॉडीज, ठीक है। इसमें लगाते हैं, ये वित्त विभाग से स्वीकृति मिली है और ये जो डिपार्टमेंट है DLB, DLB, ये जो है राजस्थान में रिक्वायरमेंट निकालता है, ठीक है, SANITARY INSPECTOR का। तो जैसे कि मुझे एक चीज़ बताइएगा आप सब, दिल्ली में रिक्वायरमेंट कौन निकालता है, परमानेंट वैकेंसीज कौन निकालता है, DSSSB निकालता है ना। तो DSSSB तो इस पदों की जो है अपने को जानकारी देगा ना कि भाई कितने विभाग जो है फाइनेंस विभाग से जो है कितने पदों पे SANITARY INSPECTOR, ठीक है, assistant sanitary inspector, malaria inspector, assistant malaria inspector और Public health inspector, assistant public health inspector, इन सबकी वैकेंसीज कौन निकालता है? DSSSB निकालता है दिल्ली के अंदर। तो DSSSB तो निकालता है, तो यही तो जानकारी देगा ना अपने को, फाइनेंस विभाग से जो है कितने पदों पर स्वीकृति मिली, कौन देगा जानकारी? DSSSB देगा ना। लेकिन DSSSB ने एक रिप्लाई लिख दिया मुझे कि ये जो जानकारी आप मांग रहे हो इस विभाग से संबंधित नहीं है। तो भाई क्यों नहीं है? तो इसका तो मेरे पास ऑप्शन है। अभी मैं जैसे कि इनके जवाब से संतुष्ट नहीं हूँ तो मैं क्या करूँगा, फर्स्ट अपील करूँगा, ठीक है। क्या करूँगा मैं, फर्स्ट अपील। फर्स्ट अपील में भी अगर ये रिप्लाई नहीं देते तो मैं सेकंड अपील करूँगा। सेकंड अपील में जो है इनको रिप्लाई देना पड़ेगा। एक चीज़ और, जैसे कि मुझे डाउट था कि ये रिप्लाई नहीं देंगे, तो मैंने इसका जो बंदोबस्त है वो पहले से कर रखा था। मैंने क्या किया, नोट लिख दिया था उसमें नीचे NOTE, note लिख करके उसमें मैंने लिख दिया था, अगर ये जानकारी आपके विभाग से संबंधित नहीं है तो संबंधित विभाग में जो है इस RTI को जो है ट्रांसफ़र कर, कर दिया जाए, ठीक है। तो इन्होंने ट्रांसफ़र भी नहीं किया और मुझे एक <laughs> मतलब बेतुका सा रिप्लाई लिख करके दे दिया। जैसे कि होता क्या है, अपन किसी विभाग में जानकारी मांगते हैं, ठीक है, तो अगर उसके पास वो जानकारी नहीं है तो वो संबंधित विभाग में जो है उस RTI को जो है ट्रांसफ़र कर देता है। लेकिन इन्होंने वैसा भी नहीं किया, जबकि मैंने साफ-साफ लिखा हुआ है। अगर आप ये पूरा क्वेश्चन देखना चाहते हो तो मैं इसके लिए आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको पूरे क्वेश्चंस भी दिखा दूंगा यहाँ पर, उसके लिए एक वीडियो और बना दूंगा अलग से, ठीक है, सेपरेट, तो ताकि आपको क्वेश्चन दिख जाए और आपको भी संतुष्टि हो जाए कि मैंने क्या क्वेश्चन किया था। अब मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा है, सबमिट फर्स्ट अपील का, ठीक है। तो अब मुझे क्या है, फर्स्ट अपील करनी पड़ेगी। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट अपील। फर्स्ट अपील में भी अगर ये रिप्लाई नहीं देते हैं तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, सेकंड अपील। सेकंड अपील में भी अगर ये रिप्लाई नहीं देते मुझे क्या करना, थर्ड अपील। थर्ड अपील में तो इनको जो है रिप्लाई देना ही पड़ेगा, मुझे नहीं देगा तो जो संबंधित जो अधिकारी होता है उसके ऊपर जुर्माना लग जाता है दोस्तों, ठीक है। तो और उसकी जो क्या है एक रेपुटेशन भी ख़राब होती है, इस वजह से उनको रिप्लाई देना ही पड़ता है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अब रही बात आपकी जो रिप्लाई की रिप्लाई दिया है तो वो मैंने आपको बोल करके बता दिया, फिर भी जो है अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करिएगा। कमेंट में जो है एक तो मैं आपको जो क्वेश्चंस किया है तो पूरा क्वेश्चंस दिखा दूंगा, क्वेश्चंस, क्वेश्चंस के साथ में जो है रिप्लाई आया है वो भी दिखा दूंगा, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट करिएगा। तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Welcome friends our YouTube channel paramedical career academy में। दोस्तों आज मैं फिर आपके लिए एक और नया वीडियो लेकर के आ गया हूं, जिसमें DSSSB का जो रिप्लाई आया है तो वह आपको जो है यहाँ पर बताने वाला हूं। जैसा कि आप सबने मुझे कमेंट किया है कि सर आप जो है रिप्लाई बताइएगा, और आपने जो क्वेश्चंस किया था वो भी बताइएगा। तो दोस्तों जैसे कि मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, इन्होंने मुझे कोई रिप्लाई नहीं दिया, तो आज जो है मैं आपको यहाँ पर रिप्लाई दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों ये देख लीजिएगा आप, DSSSB में मैंने RTI लगाई थी, ठीक है। DSSSB में यहाँ में रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ है और ये मेरा नाम लिखा हुआ है, ठीक है। तो नाम के साथ में आप देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने ये रिप्लाई दिया हुआ है। रिप्लाई को आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये रिप्लाई करके, ठीक है। The information sought sought in right right to information application is not allowable in this branch. तो ये कह रहे हैं मतलब एक तरह से जो है मतलब इनसे संबंधित नहीं है, इस ब्रांच से संबंधित नहीं है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इनको जो ये रिप्लाई नहीं दिया इन्होंने, तो अब मेरे पास एक और ऑप्शन है, फर्स्ट अपील करने का, सेकंड अपील करने का, फिर थर्ड अपील करने का। तो इनको क्या है, अगर इसमें इस जवाब से मैं रिप्लाई नहीं हूँ तो RTI का एक्ट है उसके तहत जो है मैं फर्स्ट अपील कर सकता हूँ, ठीक है। फर्स्ट अपील के बाद में जो है मैं सेकंड अपील कर सकता हूँ। तो लास्ट एंड फाइनल जो है इनको मुझे रिप्लाई देना ही पड़ेगा। और एक और चीज़ बता दूँ, मैंने DSS में जो है दो RTI लगाई थी, DSSSB में जो है मैंने टू RTI लगाई थी। अभी एक ही RTI का रिप्लाई आया है, सेकंड RTI का रिप्लाई आना बाकी है। जैसे ही उसका रिप्लाई आता है तो उसको भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन दोस्तों आपका भी फ़र्ज़ बनता है, हम आपके लिए जो है इतनी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं तो उसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो हम भी चाहते हैं सभी बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे, उसके लिए आप सोशल मीडिया के सभी प्लेटफॉर्म पर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सअप सभी पे शेयर करिएगा, जहाँ पर भी आप जुड़े हो, इंस्टाग्राम सब पे। और आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जल्दी से फॉलो कर लीजिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में जो है हमारे इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा। Thank you, bye bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।